दोस्तों, बिहार दरोगा एग्जाम से संबंधित आज के डेट में 2 जनवरी 2021 को बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ है। तो चलिए इस नोटिस को देख लीजिए, इसमें क्या है अपडेट। और बिहार दरोगा का मेंस रिजल्ट जो है इसी कारण से देरी हो रहा था, तो इसके बारे में आप लोगों को पूरे डिटेल्स में बताएंगे। तो चलिए इस नोटिस को देख लीजिए। चलिए अब इस नोटिस को देख लीजिए। विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार सत्रह से संबंधित है। बिहार पुलिस सब इंस्पेक्टर की सत्रह सौ सत्रह पदों पर सोलह सितंबर 2017 को विज्ञापन संख्या जीरो एक सात दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत विज्ञापन प्रकाशित किया गया था और चयन की प्रक्रिया पूर्ण होने के उपरांत सोलह सौ पैंसठ पुलिस सब इंस्पेक्टर का अंतिम रूप से चयन करते हुए 9 मार्च 2019 को फाइनल रिजल्ट प्रकाशित किया गया था। इसके बाद है उक्त विज्ञापन के अंतर्गत कुछ ऐसी महिला अभ्यर्थियों को शारीरिक जांच माप परीक्षण में फिजिकल टेस्ट में सम्मिलित होने का अवसर नहीं प्रदान किया गया था जो गर्भवती पाई गई थी। इसके बाद है उक्त महिला अभ्यर्थियों में एक अभ्यर्थी खुशबू शर्मा द्वारा माननीय सर्वोच्च न्यायालय में यहाँ पर एलपीसी का नंबर दिया हुआ है, याचिका दायर किया गया था। उक्त याचिका में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा यहाँ पर 27 सितंबर 2019 को आदेश पारित करते हुए वैसी सभी महिला अभ्यर्थियों के लिए दोबारा से फिजिकल टेस्ट आयोजित कराने का निर्देशित दिया गया था। तो दोबारा से यहाँ पर फिजिकल टेस्ट लिया गया, जिसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय के उक्त आदेश के अनुपालन में आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार सत्रह के अंतर्गत ऐसी सभी महिला अभ्यर्थी, यहाँ पर टोटल पचासी ऐसी महिला अभ्यर्थी थी जिसको दूरभाष एवं ईमेल के माध्यम से सूचना दिया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी नोटिस इससे रिलेटेड नहीं दिया गया था, यानी मोबाइल और ईमेल के माध्यम से सूचना दिया गया है। इसके बाद फिजिकल टेस्ट जो लिया गया एक जनवरी 2021 को, यानी कल ही फिजिकल टेस्ट लिया गया नया साल में। एक जनवरी 2021 को महिला अभ्यर्थियों को शारीरिक जांच माप परीक्षण के लिए बुलाया गया था, जिसमें पचासी में से टोटल चौहत्तर महिला अभ्यर्थी फिजिकल टेस्ट में उपस्थित हुई। इनमें से एक महिला अभ्यर्थी गर्भवती होने के कारण फिजिकल टेस्ट में यहाँ पर अयोग्य कर दिया गया, क्योंकि विज्ञापन में लिखा हुआ रहता है कि अगर प्रेग्नेंट है तो फिजिकल टेस्ट में शामिल नहीं होने दिया जाता है। इसके बाद है शेष तिहत्तर महिलाओं में से पचास महिला अभ्यर्थी दौड़ में असफल हो गई और तेईस जो है दौड़ में सफल हो पाई। इसके बाद है दौड़ में सफल तेईस अभ्यर्थियों को शारीरिक जांच माप परीक्षण, इसके बाद है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में चार अभ्यर्थी सफल हो पाए। यहाँ पर जो छटने का और रीजन होगा, यहाँ पर हो सकता है कि हाइट के कारण से भी छटा होगा, क्योंकि पहले जो हाइट था 160 सेंटीमीटर, इस बार कम किया गया, लेकिन पहले 160 सेंटीमीटर महिला का भी हाइट था। तो दौड़ में तेईस यहाँ पर सफल हो पाया है, बाकी शारीरिक जांच माप परीक्षण में बाकी यहाँ पर चार ही बचता है, तो सत्रह जो फेल हुआ होगा हाइट के कारण से ही। अब यहाँ पर देख लीजिए, उपरोक्त चार सफल अभ्यर्थियों के मेधा का निर्धारण उनका विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार सत्रह की मुख्य परीक्षा में प्राप्त अंक और उनकी कोटि में कट ऑफ मार्क्स के आधार पर किया गया, जिसमें से यहाँ पर दो और अभ्यर्थी फेल हो गई है। इसके बाद है दो अभ्यर्थी, एक याचिकाकर्ता खुशबू शर्मा रोल नंबर दिया हुआ है। इसके बाद है श्वेता कुमारी अपनी कोटि के कट ऑफ मार्क्स से कम होने के कारण असफल हो गए। अब जो बचता है शेष दो का ही यहाँ पर रिजल्ट हो पाया है। शेष दो अभ्यर्थी का प्राप्तांक यहाँ पर दिया हुआ है, सफल रही, अतः उनका अंतिम रूप से चयन किया जाता है। उक्त दोनों अभ्यर्थियों को मूल आरक्षण कोटि अंतर्गत ईबीसी कैटेगरी में इसका सिलेक्शन हुआ है।
इसके बाद है माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार चयनित अभ्यर्थियों को आयोग के विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार उन्नीस में विज्ञापित पुलिस अवर निरीक्षक पदों की रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति किया जाना है। तो देखिए इसी कारण से बिहार दरोगा का मेंस का रिजल्ट में देरी हो रहा था, क्योंकि यहाँ पर क्लियर नहीं था कि कितना का सिलेक्शन होगा। टोटल पचासी यहाँ पर कैंडिडेट है, अब इसमें से तिहत्तर जो है शामिल हुआ है दौड़ में, जिसमें से विभिन्न चरणों में फेल होने के बाद मात्र चार ही सफल हो पाया। चार में से जो है यहाँ पर दो का कट ऑफ मार्क्स कम था, यानी मार्क्स नहीं आया था अधिक, इस कारण से असफल हो गया। बचता जो है यहाँ पर मात्र दो बचता है, तो इसी कारण से देरी हो रहा था। अब बिहार दरोगा मेंस का रिजल्ट जो है कभी भी दिया जा सकता है, हो सकता है कि आज ही या कल एक दो दिन में आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, तो अब लेट नहीं होगा। और इन्फोर्समेंट सब इंस्पेक्टर का भी रिजल्ट जो है इसी सप्ताह में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद देख लीजिए विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार उन्नीस, जो दो हज़ार उन्नीस का रिजल्ट दिया गया उसमें इसमें शामिल किया गया है, तो दो सीट इसमें और दिया गया है इसके बारे में। अतः उक्त दोनों अभ्यर्थियों को विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार उन्नीस में विज्ञापित अत्यंत पिछड़ा वर्ग के महिला की रिक्तियों के विरुद्ध समायोजित किया जाता है। तो इसके बाद एक सौ इकतीस टोटल सीट था, जिसमें से घट के हो गया अब एक सौ उनतीस। तो इस बार जो दो हज़ार उन्नीस में वैकेंसी आई है जिसमें ईबीसी कैटेगरी में एक सौ इकतीस सीट था, अब घटकर जो हो गया दो सीट यहाँ पर घट गया है। दो सीट पर जो कैंडिडेट थे दो हज़ार सत्रह का उसका सिलेक्शन हुआ है, तो एक सौ उनतीस सीट बचा है। अब बिहार दरोगा का मेंस का रिजल्ट जो है कभी भी दिया जा सकता है, इसी कारण से देरी हो रहा था रिजल्ट में। तो अब रिजल्ट का अब आप लोगों को बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, मैक्सिमम दो से तीन दिन का और आपको वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कि आज ही रात में रिजल्ट प्रकाशित हो जाए।